हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए लाई हूँ एक स्वीट डिश की रेसिपी, जिसको हम दो मुट्ठी चावल से बना के तैयार करेंगे, जो खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगती है, बनाने में भी बहुत आसान है। और हम इसको कुछ डिफरेंट तरीके से बनाएंगे। देखिए कितना अच्छा टेक्सचर दिख रहा है। चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने दो मुट्ठी चावल लिए हैं, मतलब चार टेबल स्पून चावल होंगे ये। और इसको मैंने पहले ही साफ़ कर लिया था। ये चावलों की टूटन है, मतलब एक चावल के चार टुकड़े। देखिए क्या इसका डेजर्ट बनाएंगे तो इसका डेजर्ट बहुत टेस्टी बनता है। और ये वाले चावल आपको मार्केट में आसानी से अवेलेबल हो जाते हैं, kheer के चावल के नाम से मिलते हैं, ये आपको आसानी से मिल जाएंगे। और इनको दो तीन बार अच्छे से पानी में वॉश कर लीजिए, जिससे इनकी सारी गंदगी निकल जाए। हमने चावलों को अच्छे से धो लिया है और हम आगे की प्रोसेस करते हैं। मैंने कुकर लिया है और एक चम्मच घी लिया है और घी को अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। और इसमें जो चावल हमने वॉश किए थे वो डाल देंगे और घी के साथ चावलों को अच्छे से रोस्ट कर लेंगे, जिससे चावलों में एक अच्छा सा फ्लेवर सा आ जाए घी के साथ रोस्ट करने पर। मतलब चावलों का जो पानी है वो सूख जाए, चावल थोड़ा खिला खिला हो जाए, उतना भून लेंगे। एक दो मिनट में हो जाता है, उससे ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। देखिए हमारा चावल रोस्ट हो चुका है। और ये सब काम आप मीडियम फ्लेम पे या स्लो फ्लेम पे करना, हाई फ्लेम पे नहीं करना। देखिए हमारे चावल रोस्ट हो चुके हैं, बस इतना ही रोस्ट करेंगे। और इसमें एक गिलास गर्म दूध डाल देंगे। ये फुल फैट मिल्क है और सिर्फ उतना ही दूध डालेंगे जितना हमारा चावल इसमें डूब जाए, जिससे चावल बाहर नहीं निकले। हमारा चावल इसमें इतने में पक जाता है। और चा-, दा-, चावल को और दूध को अच्छे से मिक्स कर देंगे। और हम कुकर का ढक्कन लगा के दो सीटी आने का वेट करेंगे। दो सीटी में हमारे चावल अच्छे से पक जाते हैं, बिल्कुल बिल्कुल तले में नहीं लगेंगे। या, दो सीटी में अच्छे से पक के तैयार हो जाएंगे। दो सीटी आ चुकी हैं। अब हम कुकर को साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए। तब तक एक तरफ मैंने डेढ़ लीटर दूध लिया है और इसको अच्छे से गर्म होने देंगे। जब तक इसमें अच्छे से उबाल नहीं आ जाता तब तक हम इसको गर्म कर लेंगे। और ये फुल फैट मिल्क है, जिससे हमारी kheer में बहुत अच्छा टे-, टेस्ट आएगा और टेक्सचर भी आएगा। इसलिए हमेशा फुल फैट मिल्क यूज़ कीजिए kheer के लिए। देखिए हमारा दूध उबल चुका है। अब हम थोड़ा सा दूध साइड में निकाल के रख देंगे, एक चम्मच निकाल दिया हमने और इसको थोड़ा सा उबाल लेंगे बाकी दूध को। हमारा दूध उबल चुका है, अब हम इसको साइड में रख देंगे दूध को। अब हम बाकी की प्रोसेस करते हैं। देखिए हमारा कुकर भी ठंडा हो चुका है और देखो चावल, दूध और चावल अच्छे से मिक्स हो चुके हैं और आप तले में बिल्कुल भी नहीं चिपके हैं। अब इनको अच्छे से मैश कर दीजिए चमचे की हेल्प से, जिससे चावल हल्का मैश हो जाए। उससे हमारी kheer में क्या टेक्सचर, रबड़ी जैसा टेक्सचर हो जाता है, जो खाने में बहुत अच्छी लगती है। तो आप ऐसा ज़रूर कीजिएगा। देखिए हमारे चावल मैश हो चुके हैं, एक दो मिनट में अच्छे से मैश हो जाते हैं, ज़्यादा मेहनत नहीं लगती इसमें। और जो हमने गर्म दूध किया था वो हम इसमें ऐड कर देंगे।
और सारे अब सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे, जिससे दूध और चावल आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएँ। और दूध हमेशा गर्म करके ही डालना, ठंडा कर, ठंडा दूध इसमें नहीं डालना, वरना लम्स पड़ जाएंगे। दोनों चीज़ों को अच्छे से चार पाँच मिनट तक उबलने देंगे kheer को। और जो छोटा सा, थोड़ा सा दूध हमने निकाला था उसमें केसर ऐड करके साइड में रख देंगे दो तीन मिनट के लिए। और हमारे kheer भी देखो पक चुकी है, आपस में kheer दूध और चावल अच्छे से मिक्स हो चुके हैं और थोड़ी थिक भी हो चुकी है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब हम इसमें केसर वाला दूध ऐड कर देंगे, जिससे हमारी kheer में बहुत अच्छा टेक्सचर आएगा और फ्लेवर भी आएगा। अब हम इसमें एक कप शुगर ऐड कर देंगे। शुगर हमेशा चावल और दूध अच्छे से पकने के बाद ही ऐड करें। मैं इसको कम मीठा बना रही हूँ, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग शुगर और ऐड कर सकते हैं। और इसको दो तीन मिनट अच्छे से उबाल लेंगे और जिससे शुगर उसमें अच्छे से मेल्ट हो जाए। देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है हमारी kheer में। अब हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे। शुगर मेल्ट हो चुकी है क्योंकि, तो आप ड्राई फ्रूट्स अपनी पसंद के कम या ज़्यादा कर सकते हैं और जो आपको पसंद ऐड करना हो वो ऐड कर सकते हैं। मैंने काजू बादाम पिस्ता लिया है और इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमारी kheer ऑलमोस्ट बन के तैयार हो चुकी है। देखिए काफ़ी थिक हो चुकी है। अब हम इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल देंगे, जिससे अच्छा सा फ्लेवर आ जाए हमारी kheer में। देखिए कितनी काफ़ी थिक हो चुकी है, अच्छा टेक्सचर दिख रहा है। बस हम गैस बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने देंगे। मैं इसको इतना ही गाढ़ा कर रही हूँ, इससे ज़्यादा मैं गाढ़ा नहीं बना कर रही हूँ क्योंकि ठंडा होने पर जो बहुत थिक हो जाती है, फिर खाने में अच्छी नहीं लगती है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसको करना चाहें तो कर सकते हैं। अब हम इसको कुछ ड्राई फ्रूट से डेकोरेट कर देंगे। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। देखिए कितनी अच्छा टेक्सचर दिख रहा है, कितनी अच्छी दिख रही है हमारी kheer. आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए, thank you.